नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आप अपने कुछ दिनों से थाइरेट की समस्या से गुजर रहे हैं तो आज मैं आपको ऐसे ही कुछ उपाय बताऊंगी जिससे आप अपने थाइरेट की समस्या को जड़ से खतम कर सकते हैं तो दोस्तो आईए जानते हैं इसके कुछ औशिदिय उपाये दोस्तो थायरेट की समस्या से निजात पाने के लिए कई प्राचीन आयुरवेदिक उपाये ऐसे हैं जिनके जरिये हम अपने ही घर में मौझूद चीजों से रोक थमा के उपाये कर सकते हैं तो दोस्तो जानते हैं इसका पहला उपाय है अद्रक से घरों में आमतोर पर मिलने वाली चीजों में से एक अद्रक है इसमें मौझूद गुड जैसा पोटेशियम, मैगनीशियम, आदी थायरेट की समस्या से निजात दिलवाते हैं अद्रक में एंटी इंफर्मेटरी गुड थायरेट को भड़ने से रोकता है और उसकी कारेप्रणाली में सुधाल लाता है फिर है दूद का सेवन थायरेट की समस्या से ग्रसित लोगों को दही और दूद का इस्तिमाल अधिक से अधिक करना चाहिए दूद और दही में मौजूद कैल्शियम, मिनरल्स और विटामिन्स थायरेट की ग्रासित पुर्शों को स्वस्त बनाए रखने का काम करता है फिर है साबुत अनाज जौँ गैहूं और साबुत अनाज से बने प्रदार्तों का सेवन करने से थायरेट की समस्या नहीं होती है क्योंकि साबुत अनाज में फायवर, प्रोटीन और विटामिन्स आदी भरपुर मात्रा में होते हैं जो थायरेट को बढ़ने से रोकते हैं दोस्तो अगर आपको ये उपाय और ये जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद